कोटा में नवी कक्षा में पढ़ने वाली 15 वर्षीय छात्रा की निर्मम हत्याकांड मामले में पुलिस के हाथ अभी तक खाली हैं। ऐसे में पुलिस इस मामले में 12 से ज्यादा टीमें बनाकर आरोपी की गिरफ्तारी के प्रयास में जुटी है। बालिका के शव का रविवार को मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम हो गया था और आज सुबह उसके शव को अंतिम संस्कार के लिए पुलिस ने परिजनों को सौंप दिया। हालांकि आरोपी ट्यूशन टीचर की गिरफ्तारी नहीं होने के चलते आज कई बाजारों में विरोध देखा गया। वहीं व्यापार महासंघ रामपुरा कोतवाली के बाहर आरोपी की गिरफ्तारी की मांग को लेकर रात से ही लोग धरने पर बैठे हैं। जानकारी के अनुसार रामपुरा कोतवाली थाना इलाके में एक ट्यूशन टीचर ने अपनी छात्रा के साथ रेप करने का प्रयास किया और फिर उसकी हत्या कर दी। हालांकि इसकी पुष्टि पुलिस नहीं कर रही। आरोपी अध्यापक की गिरफ्तारी नहीं होने से नाराज शहर के कई व्यापारियों ने आज अपने प्रतिष्ठानों को बंद रखने का निर्णय लिया। इसके चलते आज शहर के कई बाजार बंद रहे। इन व्यापारियों और व्यापार संघ की मांग है कि हत्यारे ट्यूशन टीचर गौरव जैन को तुरंत गिरफ्तार किया जाए, जिसने निर्दयता से बालिका के साथ दुष्कर्म का प्रयास किया और नाकामयाब होने पर उसकी हत्या कर दी। कोटा शहर एसपी केसर सिंह शेखावत इस पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। उन्होंने ही करीब एक दर्जन से ज्यादा टीमें गठित की हैं, जो कि आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए प्रयास कर रही हैं। आरोपी के भागते समय का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें वह कोटा शहर के नयापुरा, रंगपुरा और भदाना की तरफ होता हुआ नॉर्दर्न बाईपास की तरफ निकल गया। हालांकि अब इस संबंध में पुलिस पड़ताल कर रही है और आरोपी को जल्द ही गिरफ्तार करने की बात कही जा रही है।